जानते हैं आप इस वीडियो को क्यों देख रहे हैं क्योंकि आपके पास यहाँ पर दो बहुत ही इंपोर्टेंट आपके अंदर क्या कह सकते हैं कि जिग्यासा जागी होगी कि आप अपनी पोटेंशल को कैसे अनलोक करें जिसे आप अनलोक करना चाहते हैं क्योंकि आप अप उसे आप भोगना चाते हैं आपकी कुछ एक वेक्तिगत desire सो सकते हैं goal सो सकते हैं family के goal सो सकते हैं इसलिए आपको अपनी potential को unlock करने के लिए एक प्रियड़ना मिली है जैसे आपने जेसे आपने मेरी इस वीडियो के थमनिल को देखा है दूसरा आपने इसलिए भी देखा है कि यहाँ पर एक word आया है अपने 80 billion neuron को जागरत करें या उनको जगाएं आपने ये भी सोचा होगा कि शायद ये 80 billion neuron क्या हैं जिनको मुझे जागरत करना भी बाकी है अगर ये दो चीजें आपको इस समय प्रभावित कर रहे हैं या impress कर रहे हैं तो ये वीडियो आपको एक-एक point को समझाएगी और ये एक master class की तरह होगी यानि कि ये लंबी वीडियो होगी मैं अपने दिल से चीजों को दे रहा हूँगा अगर आपके पास समय होगा तभी इसे एक-एक point को देखिएगा एक-एक point को आप लागू करिएगा जो चीजें मैं आपके साथ share कर रहा हूँगा वो unique ही नहीं होगी बलकि बहुत relevant होगी उन चीजों को आप कहीं और से नहीं डोंड सकते क्योंकि वो चीजें मेरे 700 बुक्स को पढ़कर मुझे मिली है यह नहीं कि कहीं से मैंने किसी motivational speaker को सुना और उट-पटांग belief को मैंने लिया और आपको देना शुरू कर दिया तो सबसे पहली बात तो यह है कि इस से पहले कि मैं आगे बढ़ू मैं आपको एक कहानी के साथ जोड़ना चाहता हूँ यह कहानी आप नहीं हो जकता है कई बर बच्पन में सुनी हूँ इस कहानी को हम Adam और हववा के नाम से जानते है Adam और Eve जिन्होंने basically स्रश्टी को चलाया या निर्मान किया इस कहानी के अनुसार ऐसा कुछ होता है कि इश्वर यानि के Almighty Adam नाम के एक आदमी को एक पुरुष को प्रत्वी पर बेजते हैं और उन्हें कहते हैं कि आपके लिए यहाँ पर एक गार्डन जिसका नाम है इडन यानि कि वो इडन गार्डन में रहते हैं और उसके लिए सब कुछ है वहाँ पर एंजोई करने के लिए और उसे ही कहा गया कि आप अपनी पूरी बिंदास लाइफ को जीएं लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखें कि यहाँ पर एक इस बाग में एक पेड़ है जिसके उपर एक सर्पेंट यानि कि एक साप रहता है और वो बेसिकली अभी शब्ट है उसको अभी शाप दिया गया है वो आपको फसाएगा वो आपको अट्रेक्ट करेगा कि वो जिस पेड़ पर रहता उस पेड़ के फल बहुत मीट है वो मत खाना और वो खाने के लिए कहेगा एडम ने ऐसे ही कहा करा और एडम अपनी जिन्दगी को बड़ी अच्छी तरीके से जी रहा था कई बार वो उस पेड़ पर जो सर्पेंट यानि कि वो साप रहता था उसको कहता था कि आओ आओ आप पूरे बाग के फल खाते हो तो मेरे बाग के भी फल खाने शुरू करो लेकिन एडम को इश्वर की या ओलमाइटी की एक इंस्ट्रक्शन थी और कि ये नहीं खाना है तो वो नहीं खाते थे जिन्दगी बहुत अच्छे चल रही थी लेकिन तभी एडम को लगा कि वो अब बोर हो रहा है और उसको एक साथी चाहिए यहाँ पर जीने के लिए उसने अपनी इस इच्छा को इश्वर को बताया कि मुझे यहाँ पर जीने के लिए एक साथी की अवशक्ता है इश्वर ने उसके लिए एक महीला दी जिसका नाम था इव जिसको आप हिंदी में कई बरहवा के नाम से जानते हैं उन दोनों ने अपने जीवन को जीना शुरू कर दिया दोनों बहुत यानंद के साथ जी रहे थे और कोई भी हमाँ पर परिशानी नहीं थी एडम ने इव को भी बता दिया कि आपको उस पेड के फल नहीं खाने हैं क्योंकि उसके फल खाने के लिए हमें मना किया गया इससे ज़्यादा कुछ नहीं इव उसकी बात मान रही थी एक दिन की बात है कि इव इस जंगल में घूम रही थी और अचानक वह उस पेड के बगल से गुजरी जहां पर वह सरपेंट या व सांप रहता था और जैसे वह महां से गुजरी उस सांप ने उसे अट्रेक्ट कर लिया और कहा कि तुम सारे बाग के फल तो खाती हो इस पेड के भी तो फल खाओ उसने कहा कि मुझे मना किया गया उसने कहा कि तुम्हें किसी साज़िश के तहत मना किया है आपको यह फल खाने चाहिए और एक बार इसको खाकर देखो शायद आप इसको अच्छा लगेगा और अगर अच्छा नहीं लगेगा तो फिर आप मत खाईएगा इव की बात ये समझ में आ गई और उसने एडम से पूशे बगार उस पेड़ का फल खा लिया और उस पेड़ के फल की खास बात ये थी कि जैस दारी तो या कोई और वर्ड नहीं दूगा लेकिन जैसी उसने इस फल को खाया कि अचानक उसको दुनिया दारी की बाते समझ में आने लगी उसे लगा कि हम तो नेकेड हैं और अचानक उन्होंने का कि हम नेकेड हैं मैं नेकड नहीं रहना चाहिए और पता चला है कि जैस कि तुमने हमारे जितने भी आनन्द था देविया आनन्द हमें मिल रहा था इस जीवन का उसका सत्यानास कर दिया है और तभी पता चला है कि ईश्वर ने भी उनसे जो एक blessing उनको gift में मिली थी उसको हटा लिया यहां पर यह कहानी खतम हो जाती है लेकिन इस कहानी को आप metaphorically सोचके देखिएगा उस पेड को हमने knowledge of tree भी कहा गया और knowledge of death भी I mean tree of death भी उसी को कहा गया यानि कि उस पेड के दो नाम रखे गए एक tree of knowledge और दूसरा tree of death तो आखिर उस पेड को ऐसा क्यों कहा गया कि वो tree of knowledge भी था और tree of death भी था यानि कि अगर हमें knowledge मिल रही है तो क्या वो death हमें देगी यह समयने की बात है मैं एक किताब को पढ़ रहा था जो रीज मॉगल के लिखी हुई है तो उसमें बेसी कली समझानी की कोशिश की गई है जो पहले इससे पहले के आप अपनी माइंड की उस potential को खोलना चाहते हैं जिसके द्वारा आप धन कवाना चाहते हैं अपने लिए बहतर सिहत को या किसी वीमारी को यूटर्ण करके सिहत को एंजोय करना चाहते हैं या रिष्टों को बहतर करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप यह समझे कि आप आल लेडी tree of knowledge या tree of death का यह fruit खा चुके हैं इसको समझने की कोशिश करिएगा उस सर्पेंट को अभिशाब दे गया था कि एक दिन यह सोसाइटी यह जमाना तुम्हारा मूँ भी कुछलेगा तुम्हारा फन कुछल देगा याद रखेगा इसका एक बहुत बड़ा यहां पर मेटाफोर यह संकेत है जब हम पैदा होते हैं तो कुछ दिनों के लिए हम अपनी लाइफ को बहुत ही बहतरी न तरीके से जीते हैं वह साल यूजवली दो या ढ़ाई साल होते हैं अब और जिसमें हमें किसी नियम की अवशक्ता नहीं पढ़ती खुश रहने के लिए ऐसा लगता है कि उन दो सालों में हमारे लिए सब कुछ बना है अगर हम कुछ गल्ती भी करते हैं तो उसके उपर हमारे पेरेंट्स हसते हैं गोद में उठा लेते हैं हमारी केर की जाती है और ये एक ऐसी दुनिया है जहां पर आपके नियरोन को यह लगता है यानि के ब्रेन सेल्स को यह लगता है जो आपके सबकुंशिस का पार्ट है कि यही वो लाइफ है और जैसे इस से आगे आप बढ़ना शुरू कर देते हैं तो सुसाइटी यानि के समाज आपको अपने नियम पढ़ाना शुरू कर देता है बेसिकली समाज आपको नियम इसलिए भी पढ़ाता है उसके अच्छी बात भी है कि आप समाज के लिए बन जाओ और आप ऐस समाजिक कारिया ना करने शुरू कर दो तो वो आपको समाजिक कारियों के लिए समाजिक रूल्स के लिए ट्रेंड करना शुरू कर देते हैं आपको बताना शुरू कर देते हैं कि दो और दो चार को ही रटना पड़ेगा या लोजिकली समझना होगा आपको ये करना है ये नहीं करना है ये करना है ये नहीं करना है ये देविय सत्य नहीं बताय जाते बलकि आपको अपनी सोसाइटी के अनुसार इन रूल्स को आपको देना शुरू कर दिया जाता है और जो आपकी authentic life थी उसके अंदर एक तरह से एक नया fruit एक नया फल आपको खाने को मिलता है याद रखेगा इसी को हम tree of knowledge कहते हैं सोसाइटी के ये बाते हमारे लिए जरूरी भी हैं हम ये भी कह सकते हैं नहीं तो हमारा समाज बुरी तरह से अस्त व्यस्त हो जाएगा लेकिन ये खराब भी है क्योंकि यहां से आप अपने जो natural thinking process थी जो देविय थी उसको आप रोक देते हैं और समाज के अनुसार आप चलना शुरू कर देते हैं फिर आपको समाज बताने लगता है कि ये घटना आपके लिए जो घटी है ये खराब है या ये अच्छी है ऐसा होना चाहिए था ऐसा नहीं होना चाहिए था अगर ऐसा होगा तो तुम्हें खुश रहना है ऐसा नहीं होगा तो तुम्हें खुश नहीं रहना है यहां से यह सब चीज़े हमारे दिमाग के अंदर पढ़नी शुरू हो जाती है और हम बेसिकली उस सर्पेंट यानि कि उस साब के उन बातों को या उस फल को हम इस तरह से लेने लगते हैं कि हमारा जो यूनिवर्सल टूथ है लाइफ का हम उसे भूल जाते हैं और हम सामाजिक टूथ को अपना टूथ यानि कि अपना सत्य बनाने लगते हैं इतनी सी कहानी के बाद आप मैं शुरू करता हूँ कि अगर आप अपने जीवन की अपने सभी गांठों को खोलना चाहते हैं और उस पोटेंशल को अनलोग करना चाहते हैं इसके लिए आप ये वीडियो देख रहे हैं जिसके थमनेल ने शायद आपको परभावित किया है तो यहां से ये वीडियो रियली शुरू होती है लेकिन मैंने बेस बना दिया है मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब आप पैदा हुए थे ब्रेन सेल्स का एक नेटवर्क बनाने में सायक होता है ये नेटवर्क जैसा भी बनेगा याद रखेगा वही आपका परसेप्शन है और वही परसेप्शन जिसको आप मेमोरी भी कहते हैं या आपके सबकुंसिस के इंप्रिंट कहते हैं वही आपकी potential को lock कर देते हैं या unlock करने में सायक हो सकते हैं अगर आप पुराने यकीनों को लेकर जी रहे हैं तो मुझे मालूम है अगर आप एक middle class family से आये हैं तो आप एक word को यहीं से सीखना शुरू करें नोट कर लिजेगा वो है local model excellence local model excellence का meaning है कि जब आप बड़े हो रहे थे बच्पन में तो आप किस माहूल में रहते थे आप किस तरह की movie देखते थे किस तरह के आपके relative आते थे किस तरह की बाते आती थी और किस तरह के even channel और news आपके घर में देखी जाती थी किस तरह के आपके दोस्त थे आपका ये लोकल मोडल एक्सलेंस यहां से आपने उठा ली है अगर मैं बच्पन में ये देखता हूँ कि बेसिकली जो अगर मेरा नायक गरीब है और वो फिर लड़ता है विलन से तो और मैं अपने नायक को पसंद करने लगा हूँ तो याद रखेगा नायक को मैंने अपना रोल मोडल बना लिया जो गरीब है यद भी नायक गरीबी में नहीं जीता वो करोड़ों रुपे लेता है और एक भी पल सिवाए इस ड्रामे के वो नहीं जीता है गरीबी में पर वो हमें यही पढ़ा कर चला गया मही पर मैंने अगिर ये भी देख लिए उसी मोई में एक विलन है जो बेशी के लिए खराब काम करता है और जब खराब काम करता है तो उसको सभी आईमिन नमश्कार करते हैं उसकी बात मानते हैं, उसके पास पावर होती है और वो बहुत जीवन के आनंद लेता है तो फिर मेरे excellence में ये भी आ गया कि मुझे भी ये करना है ये excellence है ये बहुत impact डालती है हमारे mind के ओपर क्योंकि ये चारों तरफ हमारे गटित होती रहती है दूसरी excellence हम ये लेते हैं कि हमारे relatives basically क्या बात कर रहे है किसी particular चीज के लिए हमारे लिए और situation के लिए जीवन को वो किस तरह से perceive किया है उन्होंने अगर उन्होंने जीवन को संगर्ष की तरह परसीव किया है और बार बार यही कहा है कि जीवन संगर्ष है तो याद रखेगा इस समय अगर आप अपने जीवन में संगर्श कर रहे हैं तो वो इसलिए नहीं कि ये संगर्श पूंड सुन्चोंथी चल रही है बलकि इसके लिए कि आपके अंदर जो fruit पड़ा है knowledge, a tree of knowledge का उसके अनुसार आपको यही बता गया है कि आप संगर्शी करते रहें और संगर्श करने के लिए आप कई बार यह देखेंगे कि आपके पास जो बड़ी opportunity आएगी कोई बड़ा आफसर आएगा आप उसे attract नहीं करेंगे कई बार आप उस बड़ी opportunity को attract इसलिए नहीं करेंगे कि अगर कोई बड़ा वेखती आपके जीवन में आ भी रहा है जो आपको mentoring देते हुए आपको बाहर निकाल दे तो आपको अच्छा नहीं लगेगा और आप कहेंगे नहीं नहीं मैं सब कुछ जानता हूँ मुझे इसको सुनने की अवशक्ता नहीं मैंने बहुत सारे लोगों से I mean conversation की है connect किया है पिछले कई दशकों में और मैंने पाया है कि कई बार लोगों के पास कोई भी बड़ी opportunity जब आती है और उसको कुछ भी effort नहीं करने पड़ते हैं लेकिन वो इस तरह का game खेलते हैं कि उस बरबाद कर देते हैं उस अवसर को फिर शुरू से कोशिश करना शुरू कर देते हैं याद रखेगा वो इसलिए होता है कि वो पहली चीज जिसको उनको समझना चाहिए वो local model excellence है अगर आपके subconscious की incels के अंदर past का कोई भी deep conscious I mean local model excellence negative पड़ा है तो याद रखेगा यह है आपकी potential को lock किये बैठा है यहाँ पर आप कितने भी motivational speaker को सुन ले जो आपके conscious mind को तो कुछ बाते बता रहे हैं लेकिन unconscious में अगर ताले पड़े हैं तो इसका कोई फाइदा नहीं है यह तो वही बाली बात हुई कि अगर मैं आप से कहूं कि आपके घर में जो तिजोरी रखी है उसमें करोड रुपे हैं पर आप उस तिजोरी को नहीं तो तोड सकते हैं और नहीं उसे खोलने का आपके पास passcode है तो इस समय आप करोड पती अरब पती होकर भी कंगाल के कंगाल है यही बेसिकली हम लोगों के साथ होता है सबसे पहली चीज़ को यह देखिए का कि अगर आप जीवन में रुख नहीं रहे हैं तो आप लोकल मोडल एक्सलेंस से कहीं परभावित हैं और वो निगेटिवली भी हो सकता है अब आप कहेंगे कि इनको कैसे तोड़ें याद रखेगा इने तोडने के लिए आपको सबकॉंशिस की पूरी स्टड़ी करनी होगी आप कॉंशिस माइंड के दौरा किसी भी काम को नहीं करते हैं आप अनकंशिस के दौरा करते हैं आप consciously अगर मैं आपको पढ़ाऊं कि तैरना कैसे आता है तो लो consciously मैं पढ़ा देता हूँ पानी में कूदना है, साह से लेते रहना है, हाथ पेर पटकना है, अपने आपको फलोट करना है, डरना नहीं है ठीक है ना, अगर मैं इतनी सी बात बताओं, यही आपका कोच बताएगा लेकिन आप तैर नहीं पाएंगे, क्योंकि अभी यह गौड जो आपकी नोलिज है, यह conscious नोलिज है यह आपके चेतन की नोलिज है, अब चेतन में नहीं गई, अब चेतन में जाने के लिए आपको 20 दिन, 30 दिन, 40 दिन प्रैक्टिस करनी होगी और आपको जो इपनी गलती कर रहे हैं, उसको इंप्रूव करना होगा जब आपकी यह conscious, knowledge, unconscious के brain cells में अपना network बना लेगी उसके बाद भी फिर आपको practice करते रहना है, क्योंकि उस network के ऊपर एक insulation भी आना चाहिए जिस तरह से आपके wire, जो electric wire हैं, अगर आप उनके ऊपर insulation नहीं करते हैं तो आपकी सारी electricity पूरी तरह से बरबाद हो सकती है और discharge हो सकती है आपको उसके उपर insulation करना होता है, यहीं आपके अंदर भी है जब अगर आपने कोई किसी belief की, किसी skill की या किसी idea की एक खुब सुरत networking कर भी ली है तो उसको बचाए रखने के लिए आपको उसके उपर myelin चड़ाना होगा myelin की spelling है M-Y-E-L-I-N myelin एक प्रकार का neurotransmitter यानि के hormone है जो आपके mind में बहता है जब यह hormone बहता है तो इसकी खास बात यह होती है कि जो भी ideas आपके पास हैं, उन्हें वो fix कर देता है और वो idea अब आपके जीवन को पूरी तरह से परभावित करते हैं आपका conscious mind नहीं जैसे आप गाड़ी चलाना सीखते हैं तो पहले तीन दिन में ही आप गाड़ी चलाना सीख लेते हैं तो दूसरा concept आप ये भी समझेगा कि आपको myelin concept को समझना होगा फिर ये कहना कि ये काम आसान है इसे तुम कर लोगे और ये चिला कर कहते रहो याद रखेगा आप ऐसे बातों के ऐसे वीडियों के एडिक्ट तो हो जाओगे रोजना देखने में भी अच्छी लगेंगे लेकिन उनी खड़े मिलोगे जहापर आप खड़ेते मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इनको आपने को नहीं देखना है पिर मैं ये कह रहा हूँ कि इनके परेकिक साइंस को समझेगा आप इसतना कहने से के मेरा बीपी 120 बटासी हो रहा है आप अपने बीपी को नहीं घटाते याद रखेगा आपका बीपी तब घड़ता है जब आप सबकुंशिस में पड़े हुए उन इशूद को रिजोल्व करते हैं जिनके कारण आपके आर्ट्रीज श्रिंक हो जाती है और आपकी हाटबीट बढ़ जाती है मेरी शूगर कम हो रही है मेरी शूगर नोर्मल हो रही है ये कहने से तब तक काम नहीं चलेगा जब तक कि आप सबकुंशिस के अंदर उन पैटर्न को नहीं अटाएंगे जिनके कारण आपका तनाव आपके लिवर में पड़ी हुई टूगर को आपके बलड में नहीं प्रिज रहा है लेकिन अगर हम इसको नहीं समझेंगे तो आप याद रखेगा मिस गाइड़े है और आपको गुम रहा किया जा रहा है जब आप गुम रहा की बात करते हैं तो आप घबराईएगा नहीं बेसिकलि सभी लोग आपको रहा दिखा रहे हैं और वो आप गुम बता रहे हैं आपकी रहा गुम हुई है जिसे इस समय आप ढूंड पा सकते हैं कभी भी आप अपनी रहा को ढूंड सकते हैं लेकिन उस रहा को ढूंडना ही आपकी पोटेंशल है जब आप अपनी रहा को ढूंडना यानि के खोजना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको रहा में डिफरेंट रिष्टों के साथ बैठा हूं, मा के लिए मैं बेटा हूं, बेहन के लिए भाई हूं, पतनी के लिए पती हूं, बेटी के लिए बाप हूं, ठीक है ना, और अगर मुझे इस रिष्टों का पता ही नहीं और मुझे यही नहीं पता कि किसी गलती से अगर मैं मेमوری को खो देता हो, तो क्या मैं इन रिष्टों को निभाऊँगा? जब मुझे यहीं नहीं पता है कि मैं कौन हूं? जब मुझे यहिए मालूम है कि एक महिला के लिए मैं पुत्र हूँ तो मैं उसे माँ का सम्मान दूगा और एक महिला के लिए बहँ हूँ तो मैं कैसे उस रास्ते को खोजूँगा। याद रखेगा जब आप ये कहते हैं कि आपकी रहा गुम हो गई है तो आपको सबसे पहले रहा को नहीं खुद को खोजना है। और खुद को खोजने के लिए सबसे पहली चीज होती है कि आपकी पहचान क्या है जिसे हम आइडेंटिटी कहते हैं। और आइडेंटिटी वर्ड को अगर इंगलिश में दो शब्दों में तोड़ें तो इसका पूरा फोर्म है इड एंड एंटिटी। इड का मीनिंग है कि जब आप बच्पन में होते हैं उस एनवार्मेंट को इड कहा जाता है। और एंटिटी का मतलब है कि आप एक यूनिट बन चुके हैं आप एक इकाई बन चुके हैं। तो इसका मतलब है कि जो बच्चपन में environment मिला है वहाँ से जोगी काई बनकर आई है वही आप जी रहे हैं आज की काई आज की identity हो सकते हैं आपके आप एक CMD हो आप एक CEO हो आप एक ट्रेनर हो आप एक डॉक्टर हो एक आप चार्डेड अकाउंट हो आपकी identity हो सकते हैं कि आपकी एक और identity है जिसे आप पीछे चोड़ कर आ गए हैं यद भी आपको लगता है कि आप अपनी identity को expand कर रहे हैं लेकिन जो बेस identity है उस वो अगर कमजोड है याद रखेगा उसके ओपर आप कितने मकान बनाएंगे कितनी मंजिले बनाएंगे अगर आपको कोई भी चीज change करनी है तो आपको identity को change करना होगा तभी आप अपनी खोई भी रहा को ढूंड सकते हैं वरना ये रहा गुम रहेगी अब सवाल उठता है कि अगर मैं अपने identity को बदल लूँ तो मुझे और क्या-क्या फाइदे होंगे जैसे ही आपके identity बदल जाएगी आपके लक्ष बद खेल रहे हैं simple सा बच्चों के साथ उस तरह से खेल कर बहार आ जाएंगे आपको कोई वैथा नहीं होगी नहीं आपको कोई वैवधान मिलेगा इतनी खास बात है आपकी identity तो आपको ये बताएगी कि आपके लिए किस समय पर क्या important है जीवल में याद रखेगा value system जिसको हम कहते हैं या value hierarchy कहते हैं कभी इसको आप मेरे साथ बैठ कर बनवाईएगा आपके subconscious के अंदर deeply पड़े हुए हैं कि आपके लिए क्या क्या चीज़े important है और उनकी hierarchy क्या है उनका sequence क्या है अगर आप उस sequence को नहीं खोल पाते हैं तो ना तो आपधन कमा पाएंगे और नहीं आप अंदर के उन values को नहीं ढूंडेंगे जो आपके अंदर पड़ी हुई हैं अगर किसी time पर आपकी deep value पड़ी है कि मैं तो freedom में जीना चाहता हूं तो याद रखेगा दूसरी value जो आपके परिवार के लिए जरूरी है कि वो हो सकता है कि आपकी growth हो या आपकी रिष्टे हूं तो आप कहेंगे कि हाँ उनको मैं जी लूँगा लेकिन deep value अगर आपकी freedom की है तो कई बार आप किसी भी responsibility को इसलिए नहीं उठाएंगे क्योंकि आपकी यह value कि मुझे freedom में रहना है यह पुरी तरह से बरबाद हो रही होगी और यह बरबाद नहीं होने देगी इसलिए यह आपकी direction बदल देगी जब लोग कई बार मोटी कहते हैं कि मैं procrastination का शिकार हूं तो वो procrastination के शिकार नहीं होते भाई असलिएत में उस समय उनके mind के अंदर पड़ी हुई values उनको guide ही नहीं करती किधर जाना है और किस काम को कितनी जल्दी निप्टाना है आपका value system basically आपके लिए एक यू समझे दिशा निर्देश दिखाने वाला यंतरह जिसको आप compass कहते हो अगर आप अपने जीवन में compass को खो चुके हो तो समझ लीजेगा कि आप अपनी value hierarchy को समझ नहीं पाए और ना ही किसी ने आपको बताया है अगर आप अपनी identity को ठीक कर लेंगे तो एक चीज़ और भी ठीक होगी कि आप अपने जीवन के purpose को भी डूंडना शुरू करेंगे आप तोटे हुई identity के साथ purpose को नहीं पूरा कर सकते और goals को भी पूरा नहीं कर सकते आपके identity क्या है यही तो आपके goals को निर्दारित करेगी और goals को निर्दारित ही नहीं करेगी बलकि goals को achieve करने के लिए आपको पूरी शक्ति भी देगी इसलिए आप इस पहचान को दुबारा बनाने के लिए एक नया कदम उठाईएगा एक ऐसा mentor ढूंड़िएगा जिसको इसकी इसकी इसका ग्यान हो deeply सिर्वो उपर की बाते ना करे बलकि आपके neuron में आपकी पैचान क्या है यह आपको पता होना चाहिए अगर आप अपने जीवन में धनवान बनना चाहते हैं तो इसी समय आप एक test कर सकते हैं अपने अंदर आप अपने मान स्पटल पर उन लोगों को देखेगा जिन को आप यकीन करते हैं कि वो धनवान हैं वो अमबानीज हैं टाटाज हैं बिरलाज हैं दोनीज हैं कॉलीज हैं तेंदुल कर्स हैं उनके फोटो लाईए अपने सामने देखे का क्या आप भी महापर हैं या उनकी इमेज आपकी इमेज से अलग है अगर आपकी इमेज उन डिच लोगों से अलग है दनवान लोगों से अलग है उन लोगों की जो दनवान हैं अगर उनकी इमेजिस कलर्ड हैं बढ़िया हैं और आप अपनी image को देखते हैं तो वो तो black and white है या चोटी है या वैसी नहीं है जिसी वो images है जो धनवान लोगों की है तो याद रखेगा आप अपने ही mind में कुछ जगे पर नहीं है जहां पर धनवान रहते हैं यानि कि आप अपने आपको identify ही नहीं करते हैं कि आप धनवान है याद रखेगा इसी लिए अधिकांश जो लोग बीमारे रहते हैं वो बीमार की identity को जीते हैं क्योंकि उन्हें यहीं नहीं पता कि वो है कर healthy हो जाएंगे तो वो पहचान कैसी होगी उस पहचान के rewards क्या होगे उस पहचान की responsibility भी क्या होगी कही बार वही responsibility वो avoid करना चाहते हैं कि अगर मैं ठीक हो गया तो बहुत काम करना होगा और वो identify करने लगते हैं अपने आपको sick person की तरह एक unhealthy person की तरह अगर आप अपनी potential को एक बार फिर unlock करना चाहते हैं तो अपने identity के ओपर काम करना शुरू क करें जब मैं अपने career को और अपनी life को एक नया आई मिन दिशा दे रहा था तो उस समय मैंने identity के ओपर बहुत काम किया और मैंने पाया कि हम मेरी identity तो पूरी की पूरी उसी tray of knowledge का fruit खाके बरबाद हो चुकी है क्योंकि जो लोगों ने मुझे बताया है मैं तो वही मान रहा कि मैं वही हूँ मैं क्या नहीं कर सकता मुझे मैं घटनाओं से अपनी identity को बना गया था बातों से बना गया था लेकिन आप ऐसा ना करें आप अपनी पहचान को त्यार करें आप अपनी पहचान को कभी भी expand कर सकते हैं याद रखेगा यही आपका सबसे बड़ा बेस है की एनरजी गाया मिलती है दिन भर आप disoriented feel करते हैं इसका बड़ा reason भी identity है क्योंकि आप यह नहीं जानते हैं कि मैं कौन हूं और मुझे किन चीजों से relate करना चाहिए इसका मतलब यह है कि अगर आप अपनी potential को unlock करना चाहते हैं रिष्टों के लिए तो सबसे पहले चीज य होगी कि मैं किन चीजों से relate करूँ और किन चीजों से relate ना करूँ अगर मेरी identity याद रखेगा एक victim की है तो मैं हमेशा क्रेस्क्यूर से ही तो relate करूँगा कि मुझे कोई आए और बचा जाए लेकिन अगर मेरी एक identity warrior की है तो मैं लड़ने के लिए तयार हूँ जो भी मेरे साथ हो रहा है मेरी identity अगर बीमार की है तो मैं सिर्फ बीमारी को हटाने की बात करूँगा और अगर मेरी identity healthy person की है तो मैं health का सीकर बनूँगा health की को बहतर करने की अंदर मेरे और जिग्यासा बढ़ेगी अगर मैं अपने आपको common man या middle class family से relate करता हूँ या identity रखी हुई है तो याद रखेगा मैं middle class के ही संगर्षों से relate करूँगा और मैं कभी नहीं सोचूँगा कि ये संगर्ष basic लिए हमारे जीवन में इनका कोई महत्व नहीं है हम मस्ती के साथ भी आगे बढ़ सकते हैं lesson को ही पैदा करने वाली घटना आएंगी वही चीज़े मुझे याद आएंगे और वही लोग मेरी life में आना शुरू होंगे यानि कि अगर जो भी मेरी identity है तो याद रखेगा वही सारा कुछ universe मेरे साथ game खेलना शुरू करेगा अगर आप identity को और बेतर तरीके से समझना च है कि यह पता नहीं क्या चीज़ है यह रियल है और इसको अगर आप यूं समझें कि आपके चारो तरफ मेरे चारो तरफ एक universal सबस्टांस है जो invisible है अब अगर मैं कह सकता हूं दिखाई दे जाए कि दूंत बंद कर लेकिन यह material completely invisible है यह हर एक चीज का raw material है और इस समय यह मे वापस उसी energy में चली जाती है पर क्या आप कभी जानते हैं कि आप इस energy को परभावित कर सकते हैं monistic theory या फिर अद्वयत सिद्दांत वेदांत का यह कहता है कि हां इस material के अंदर एक ग्यान है एक थोट है नीम का पेड़ कड़वा ही रहेगा आम का पेड़ कभी भी लाएंगे कहने का मतलब यह है कि आखिर कौन है जो उस चोटे से बीज के अंदर से एक बड़े पेड़ को पैदा करता है कौन है जो उसमें कड़वाट लाता है और उसमें मिठास लाता एक पेड़ में याद रखे गाट इस the intelligence of this universe जिसको monistic theory में miracle substance यानी कि जादूी पदा पारत कहा गया है इसी का नाम रख दिया है कई बार universal intelligence इसी का नाम रख दिया है I mean God the generator the operator the destroyer यह destroy होने के बाद हम जिसमें मिल जाते हैं लेकिन कभी आपने सोचा है कि यह किसके thought को लेता है अगर आप identify कर रहे है negativity से identify कर रहे हैं pain से identify कर रहे हैं गरीबी से याद रखे का यह इस universe में जाए इस universal product में जाएंगे और यह universal product उसी तरह की आपके life में synchronicity पैदा कर देगा यह synchronicity क्या है याद रखेगा वो घटना है जो आपके साथ घटती हैं जब भी आप किसी भी बढ़िया गोल की तलाश में एक I mean एक mentor को ढूनते हैं तो सदलनी वो mentor मिल जाता है और अगर आप depressed हैं तो आपको depression के ही लोग मिलेंगे और अगर आप यह कहते हैं कि मैं तो गुंडा बनना चाहता हूं शाम तक कोई न कोई कट्टा बेचने वाला या हत्यार बेचने वाला चाकू बेचने वाला आपको मिल जाएगा आखिर यह ऐसा क्यों होता है इसलिए हो यह है कि जो भी आप identify करते हैं उससे उत्पन जो भी थोट आते हैं उन थोट की जो भी intensity होती है उस थोट को लेकर आपका RAS Factor Reticular Activating System बेसिकली इगनाइट हो जाता है जो भी थोट आपने उस जगह को दिये हैं अपने brain के यह medically prove हो चुका है कभी भी आप Google कर सकते हैं उसी पर है कि चीजें आपके जीवन में आपका RAS Factor के साथ मिलकर पैदा करने लगता है इसे हम Synchronicity कहते हैं कि अच्छनक आपने कहा कि आज से में पैसा कमाऊंगा और सड़नली आपको एक air दिखाई दे गया एक विग्यापन दिखाई दे गया आपके Facebook पर तो या आपकी YouTube पर तो या किसी अकबार में कि एक workshop हो रही है जहां पर आप धन को कमाने और बचाने और बढ़ाने के तरीके सीखेंगे अब आपके उपर है कि ये intensity कितनी strong थी आपकी उसी तरह से फिर अपने decision लेंगे अगर आप अपने अंदर की potential को unlock करना चाहते हैं तो याद रखेगा आप आपको इन सभी चीजों में RS factor को भी सबसे उपर रखना होगा अगर आप अपने life में उस पैसे को नहीं कमा रहे हैं हर रोज आप नहीं एक वीडियो सुन लेते हैं कि पैसे को कैसे बढ़ाएं पैसे को कैसे कम करें पैसे को कैसे multiply करें अपने decisions को कैसे ठीक करें याद रखे पपड़ी आने लगी है या गंदा सा एक डाग पढ़ने लगा तो अब आप बेसी केली नहीं नहीं क्रीम से डुण रहे हैं और नहीं प्लास्टिक सरजरी की बाते कर रहे हैं कि कैसे मैं इस skin को साफ करूं अरे भाई अंदर की पस तो निकलेगी तभी तो चीजों को ठीक क दिया जाएगा जिस दिन आप यह समझ लोगे उसी दिन आपके पास सबसे इंपोर्टेंट चीज यह नहीं कि अनलोकिंग दा पोटेंशल का पहला स्टेप शुरू हो जाएगा जब आप अपनी पहचान को तेह कर लेते हैं याद रखेगा आप अपने आरेस फेक्टर को ही नहीं बलकि आप अपनी थिंकिंग पैटर्न को भी ठीक कर देते हैं जिसको आप बिलीफ सिस्टम कहते हैं अब बिलीफ क्या है हर तीसरा आदमी इस बिलीफ के बारे में बात करता है और अक्सर मैं लोगों से दीरे से कहता हूँ कई बार वो तो कहते हैं कि तुम मजा कर रह पता नहीं चलेगा जब तक कि उसके रिपर्जेंटेशन को आप नहीं जानते हैं बिलीफ बेसिकली आपके नियूरोन में पड़े हुए वो विचार हैं जो इस त्री आफ नॉलिफ से आपके पास आये हैं उस खाने को लेकर जो आपने वो फूर्ट खा लिया है जहां पर चले आपके लिए मना किया गया था, कि उन फ्रूर्स को मत खाना और आपने बहुत वहां सारी जेनलाइज रेंडम ओपीनियन को एखटता किया हुआ हैं वह ओपिनियन के अंदर उनको इस तरह से रख लिया गया है इस तरह से रख लिया है कि आपके न्यूरोंड से इसके उपर अब कोई भी डाउट नहीं करते हैं। डाउट आपका conscious mind करता है। और conscious mind को आपके खराब कर दिया उस सर्पेंट ने उस साप ने जो उस क्री आफ नॉलिज पर रहता था समाझने की कोशिश करिएगा बहुत सारे लोगों ने वही रोल पैदा किया है हमारे लिए जो उस पेड़ पर वो जानवर रहता था याद रखेगा बहुत सारे लोगों की बाते हर रोज आपके कॉंशिस कानों में पड़ते हैं पर आप उनके उपर डाउट नहीं लगाते रोज के विग्यापन रोज के बेकार की बाते हैं बहुत सारी वीडियो बहुत सारी टॉक्स बहुत सारी लोगों के विचार आपके कानों के अंदर जाकर कोई फिल्टर नहीं रखते हैं आप कानों में और वो डिरेक्ट ले आपके अंकंशिस का पार्ट बन जाते हैं और अं पाँच बार आपने सुन लिया और इसके ऊपर आपने कोई अब्यक्शन नहीं लगाया यद्वपी आपके पास बुद्धी थी इंटलेक्ट था बुद्धिक बुद्धिक इस तर पर आप इसे ठीक कर सकते थे पर आपने नहीं किया प्योंकि वह बात ही कुछ इस तरह से नियूरोंस हैं एक चीज़ को जानते हैं कि अंधेरे में भूत होता है और वो दूसरी चीज़ जानते हैं कि भूत खतरनाक होता है वह नुकसान कर सकता है और तीसरी चीज़ यह उसने यह मान ली कि भूत से आपको बचाने के लिए क्या करेगा वो निशित रूप से आपक आरकनेस यानिके अंधेरे में जाएंगे तो आप उस भूत को महसूस करेंगे और यह है आपके माइंड की पॉलिटिव इंटेंशन है एक सकारात्म की राद है क्योंकि आपने ही तो उसको बताया हुआ है कि भूत खतरनाक होते हैं यह तो वही वाली बात है कि आपके पास एक खुबसुरत इस्टोर की पर है आप एक बहुत बड़े राजा हैं आपके पास एक इस्टोर की पर है और एक दिन आपने माल लेते हैं इस पैंसिल को यह पैंसिल है इस पैंसिल को उस्टोर की पर को दिया और उसे यह कह दिया इसको संभाल कर रखना इसको ध्यान से रखना यह basically atom bomb है यह फट सकता है और उसने atom bomb की जगह उसने रखती कि हाँ यह atom bomb है और उसने एक दिन atom bomb के बारे में सुन लिया कि यह फट जाएगा तो पूरा सामराज्य बरबाद हो जाएगा और इसकी life भी जादे नहीं होती इसे बचाने के इसे ऐसी जगह रखा जाना चाहिए जो बहुत ही safe हो अब आपका जो इस्टोर कीपर है वो आपका बहुत loyal है वो क्या करेगा वो जब भी आप आते जाते रहेंगे आपके याद दिलाएगा कि मेरे पास एक atom bomb है उसे ये नहीं पता ये pencil है pencil का आपको पता था पर इस समाज ने इस pencil को आपको hypnotize कर दिया थोड़े देर के लिए और कह दिया ये atom bomb है और आपने किसको बता दिया इस्टोर कीपर को और इस्टोर कीपर आपका loyal है वो सवाल नहीं पुछेगा बस वो ये ही कहेगा सार मेरे बात तो सुनो सहाब जी बात तो सुनो जब भी आप सोएंगे वो आपको दर्वाजा कट-कटाएगा जब भी आप गुजरेंगे वो चिलाएगा जब भी आप कहीं कुछ कहेंगे वो हाथ खड़ा करेगा मेरी भी तो सुनो और आप क्या करेंगे आप कहेंगे कि साथ इस स्टोर के पर ने मुझे बर्बाद कर दिया तो इस स्टोर के पर को आप क्या करेंगे सजा देंगे मारेंगे पीटेंगे ठीक है ना पनिश करेंगे यही तो बिल्कुल आप करते हैं जब आपका शरीर आपको क यह बता रहा है कि भाई मेरे पास एक एक एटम रखा है और मैं तुम्हें तंग इसलिए कर रहा हूं और तुम क्या करते हो तो instead of resolving that issue के real issue क्या है उसे resolve करने के अलावा हम क्या करते हैं या तो हम chemicals खाने लगते हैं या कुछ बेकार की बाते और अपने दिमाग में ले लेते हैं याद रखेगा जो real आपका जो solution है वो ये नहीं है कि आप उस store keeper को बार बार punish करें वो तो जब तक आपका loyal रहेगा तब तब आपको याद दिलाएगा और आपको यादी नहीं दिलाएगा परिशान भी करेगा और ये उसकी positive intention है जब आप unlocking का potential की बात करते हैं तो याद रखेगा आपके अंदर किसी भी I mean कोई भी belief ऐसा पड़ा है जो negative है तो याद रखेगा आपका mind और आपकी body अउस belief को लेकर आपको एक चेतामनी दे रही है अगर आपको ये बतायागा है कि पैसा संगर्ष से आता है तो याद रखेगा ये belief आपके अंदर पड़ चुका है अब आपके neurons basically सिर्फ संगर्ष ही संगर्ष करेंगे अगर किसी दिन आपके पास बड़े पैसे की कोई opportunity आजाए या कोई mentor या कोई guide मेरे जिसा आपसे कहें कि नहीं नहीं रस्ते हैं आप कहेंगे नहीं मैं नहीं मानूँगा क्यों कि आपके अंदर एक inscription पड़ा है और वो inscription ये पड़ा है ये वो एक pattern पड़ा है और वो ये पड़ा है कि धन जो है वो संगर्ष ही आएगा और आप संगर्ष ही करते रहेंगे जब जब आप संगर्ष करेंगे आपको लगेगा कि देखो धन आ रहा है, धन तो आएगा, वगिर संगर्ष के भी, स्मार्ट वर्किंग से भी आएगा, लेकिन जब धन्गर्ष से आएगा, तो उसे ही आप मानेगे, बस ये धन इसी तरह से आ सकता है, यानि कि आपने सिर्फ एक डिरेक्शन को देख लिया है, ये तो वही वा दिवारे दिखाई दें, आपको सब के चेहरे पहचानने का मौका मिले, ऐसा ओपरेशन करवाओगे, क्या आख का, कि आपको सिर्फ एक ही आदमी का चेहरा पहचानने की आपके पास बिनाई आए, नहीं, बिल्कुल नहीं, याद रखिए कि अगर आप अपनी पोटेंशल क अपको करना चाहते हैं, तो आपके सबकुंशिस के अंदर डीपली ये बिलीफ पड़े हुए हैं, और ये बिलीफ क्या करते हैं, मैं ये भी बता देता हूँ, ये बिलीफ आपस में, नियूरो ट्रांस्मीटर के द्वारा दूसरी सेल को भी वही बिलीफ दे देते हैं, और एक ब्रेन सेल उसी नियूरो ट्रांस्मीटर का यूज़ करते हुए, दूसरी सेल को, एक सेल एक बार में पच्छिस से लेकर दस अजार सेल के साथ जुड़ी होती है, एक बिलीफ आपके अंदर आ गया है कि पैसा, संगर से आता है, पैसा कराब है, मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरी तो लाइफ खराब है, याद रखे कि आपके 80 बिलियन नियूरों में ये खबर जा चुकी है, और 80 बिलियन नियूरों में खबर जाने का मतलब ये नहीं है, कि अब आप शान्तियों से बैटेंगे, नहीं, ये नियूरोंस इमीडियेटली, नियूरो पैप्टाइड के हम परिशानी में हैं, यानि कि जो आपका बिलीफ है वो बसिकली बाइओ जी में बदल जाता है, बिलीफ औब बाइओ बाइओ बीलीव है किताब पड़ली भी होगे, तो हरूर अएग बिलीफ बसिकली आपके नियूरो पैप्टाइड यानि के रसायन में बदलता है, और यह रसाइन तेह करते हैं कि अब आपके cell के उपर क्या atmosphere होगा, आपकी cell के उपर क्या environment होगा, आपकी cell के अंदर जो DNA है, वो किस तरह से काम करेगा, DNA का जो mitochondria है, जहाँ पर आपकी energy stored है, वो energy, I mean weakness में बदलेगी, excitement में बदलेगी, गुसे में बदलेगी, intensity उसके जीन, आपके जीन पर चली जाएगी, और फिर आपसे कहा जाएगा, आपके genetic ही problem है, और अगर आपके पास genetic problem आगई है, fear की, आपके पास आगी genetic problem, गलत belief की, याद रखेगा, यही चीज़ shift कर देंगे आप अपने बच्चों में, इसलिए आपके लिए जरूर ही है, कि आप अपने belief को भी बदलें, belief आपका क्या है अपने past के लिए, कई बर आपका belief past के लिए बहुत negative है, वहाँ से आपको heal करना होगा, heal करने का मतलब यह नहीं कि I am healing my past, I am healing my past, no, आपको उन टेक्निक से बज़ुड़ना होगा, जो neuroplasticity के नाम से जाने जाती है, heart consciousness के नाम से जाने जाती है, frontal lobe के नाम से जाने जाती है, उस टेक्निक के साथ ज़ुड़ना पड़ेगा, जिसको आप neurolinguistic programming, subconscious re-imprinting के नाम से जाने हैं, आपको उन टेक्निक के साथ ज़ुड़ना पड़ेगा, कि किस तरह से आप अपने belief को पूरी तरह से transform कर दें, और याद रखेगा, अच्छी बात तो यह है कि आप अपने belief को बदलते रहते हैं, transform करने की शक्ती रहते हैं, जब आप बच्चे थे तो आपको एक belief तागे 25 अफ डेसेंबर को सेंटा कलो जाएंगे और आपको गिफ्ट दे कर चले जाएंगे, और आप अपने कई बार सोक्स को अपने तक्ये के नीचे भी रखा करते थे, ऐसे ही था ना, लेकिन ये belief बदल गया जब आप बड़े हुए, याद रखेगा आपके belief हमेशा transform होते रहते हैं, अगर आप अपने beliefs को बहुत दिनों तक transform नहीं कर पाए, अगर आप ये मानते हैं कि कैंसर लाइल आज बीमारी है, और आपने education नहीं ली, अगर आप ये मानते हैं कि diabetes लाइल आज बीमारी, अगर ये मानते हैं कि रिष्टे जी का जंजाल हैं, और इनको आपने पढ़ाई से अच्छे mentors के द्वारा बैट कर उनकी courses को करकर इनको नहीं बदला तो याद रखेगा, अभी आप उस बच्चे की तरह हैं जो बोना हो चुका है, हर एक belief को इमर के साथ बदलना होता है, और belief को बदलने का सबसे important factor है, वो है reference, अगर आप अपनी potential को unlock करना चाहते हैं, तो आपको अपने references को बदलना होगा, references basically आपके जीवन के धागे हैं, references are the fabric of your life, references का मतलब है आपके past के अनुभव, कई बार हो सकता है आपके past के अनुभव अच्छे ना हो, कई बार हो सकता है कि उन्होंने आपको रूलाया हो, हो सकता है कई बार आपने उनको बहुत suffering के साथ लिया हो, लेकिन याद रखिएगा, हो सकता है वही सबसे important चीज़ आपकी life में गटी हो, कई बार मैं सोचता हूँ आपने लिए, जब मैं सोचता हूँ कि यार मैं 10th में इसलिए, 10th में मैं अपने marks नहीं ले पाया अच्छे से, and I lost an opportunity जिसको हम कहते हैं, उस time जिसको हम कहते हैं, डिप्लोमा में जाना और सिविल इंजिनियर बना करते थे, अलेक्ट्रिकल या, पर मेरे marks कम रह गए थे mathematics में, और मुझे admission नहीं मिला, और मैं बड़ा दुखी हुआ था, कि भाई मैं एक diploma के, I mean, school में नहीं जा पाया, ये college में नहीं जा पाया, मैंने 12 की, मैंने बड़ अच्छे मार्ग से लिए, पर उस ताइम मेरा migraine बढ़ गया, उस ताइम मैंने कोशिश की, बहुत सारे engineering colleges में, पर में वहापर भी मुझे success नहीं मिली, और एक बड़ा दुख भी हुआ, उसके बाद BSC में, division बढ़ा बचानी मुश्किल हो गई, second division से जैसे तैसे पास हुए, उसके बाद एक बहुत अच्छी opportunity मिली, कि मैंने convince किया, एक university को अथर्टिकों के मुझे वो admission दे, तोल है लोगों में मेरे भी नाम ताइए, यानि कि सिर्फ 16 people were there in physics, clear रहें, लेकिन वहाँ पर भी मुझे अच्छानक बतायागा, डॉक्टर ने कि तुम्हें छोड़ना पड़ेगा, and can you believe, कि मैंने MSC को within three months छोड़ दिया, और मैं job less था, याद रखेगा, इतने सारे उनके आने के बाद, मैं जिस company में भी जाता, मुझसा ने रेजी नहीं आते थी, salesman की नोकरी भी मुझे कोई नहीं देता था, एक के बाद, एक के बाद, एक के बाद, एक के बाद, एक negative references का, याद रखेगा, मेरे पास तांता लगता गया, उसके बाद मैं और भी बताना चाहता हूँ, अपनी life में, अगर मुझे पहली नोकरी मिली थी, तो वो मुझे सिर्फ medical store पर सफाई करने की मिली थी, एक मैंने अपने career में, medical company भी शुरू की थी, drastically failed, मैंने एक और बड़ा business शुरू किया, जहांसे मुझे, कहा गया कि आप इसको छोड़ दीजे, यदिपी वो बहुत बड़े लेवल पर चल रहा है, लेकिन याद रखेगा, मेरे एक mentor ने कहा कि ये references, आपके जीवन के, नुकसान देने वाले भी हो सकते हैं, और अच्छे भी, मैंने कहा कैसे, उन्होंने कहा कि अगर आप पहले ही दिन, दस्री किलास में आपके marks अच्छे हो जाते, और उसी दिन आप एक junior engineer बनकर, किसी यहां, किसी यहां civil engineer होते, या फिर आप एक electrical engineer होते, think of the situation, कि आप कहां पर होते, और जिवन को इस समय आप जी रहे हैं, क्या यह जीवन होता, मैंने का बिलकुल नहीं, तो लिखो उस पर, जो भी हुआ, अच्छा नहीं हुआ, आए अच्छा ही हुआ, whatever happened, happened for a purpose, कि उस दिन वो अच्छे marks नहीं आया, उसी तरह से अगर आपके बास BSC में हो जाते, MSC हो जाते, तो आप क्या कर रहे हो होते, क्या ये कर रहे होते, जो आप करना चाहते हैं, ये ही तो करना चाहते थे आप लाइफ में, I said yes, और उसने कहा है कि जितने भी failure आपको लाइफ में मिले हैं, जो आइमीन अपने करियर में मिले हैं, याद रखेगा, उन्होंने आपको खराब किया है, या अच्छा किया है, या आपके उपर हैं, हम हमेशे ये साते हैं, कि ऐसा हो जाता तो ऐसा हो जाता है, वैसा हो जाता है, याद रखेगा, जो भी हो रहा है, अच्छा ही हो रहा है, In my life I had five references जहां पर मुझे near death experience है एक तीन मंजीला मकान से एक छोटी जे गली से मैं गुजर रहा हूँ और तीन मंजीला मकान समझ लीजे उसकी छत पर बच्चे केल रहे होंगे और उन्होंने एक इट पहां की और इट कहां गिरी can you believe let me disclose a fact today और मैं उस समय नोवी आठ वी या नोवी क्लास में था it was a very bad time for my family because I lost my father at that time मैं cycle पर था उस गली में धीरे धीरे cycle चला रहा था और वो जो इट पड़ी है वो मेरे cycle के पीछला जो stand होता है उसके उपर गिरी यानि के मेरे सर से मुश्किल से एक इंच पीछे गिरी है had it fallen on my head तो क्या होता so whatever is happening in your life याद रखेगा it is happening for a purpose good or bad को छोड़ दीजेगा अगर आप अपनी potential को unlock करना चाहते हैं अपने references को एक तरह से settle करिए आपके पास हो सकते हैं कि बहुत अच्छे references और life को जीने के और आपने बहुत सारे लोगों को देखा है कि they are born with silver spoon उनके पास याद रखेगा जब वो पैदा होए तो उनके पास सब कुछ था लेकिन they could not live आप एक ऐसे आदमी को भी जानते हैं जुसने 7000 करोड रुपे कमाए लेकिन उसकी life को आप देखें तो you will hate that life and you know that person died recently वो किंग ओफ स्वेर साब कह सकते हैं I do not want to criticize anyone बट मैं यह कहना चाहता हूँ कि अगर आप एक एरिया में बेतर हो सकते हैं अगर आप धन कमाने में बेतर हो सकते थे आप अपने वेट को भी ठीक करने में सफल हो सकते थे लेकिन हो सकता है कि पैसे के लिए आपके reference ठीक टाक हो लेकिन आपने अपने सेहत के लिए अपने मोटापे के लिए अपनी health के लिए reference खराब की होए थे और आपने उसी खराब health में अपनी 40's में यह early 50's में यानि कि इस जीमन को छोड़ दिया जबकि आपके पास 7000 क्रोड थे और इन 7000 क्रोड से आप और 7000 क्रोड कमा कर इस सुसाइटी को बहुत बड़ा एक गिफ्ट दे सकते थे याद रखेगा नाम तो बड़ा हो गया लेकिन आपके रेफरेंस कहीं बहुत पूर थे अगर आप जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं अपनी potential को unlock करना चाहते हैं तो अपने past के अनबवो को learning की तरह लेना शुरू करें learning की तरह जैसी आप अपने references को लेना शुरू करेंगे तो immediately आपके अंदर एक ओर चाहेगी हो सकता है कि आपको कोई छोड़कर गया हो हो सकता है कि आपके पास बहुत बड़ा लोस आया हो हो सकता है आपकी लाइफ में ग्रीफ आया हो याद रखेगा यह सब की लाइफ में आते हैं ऐसा कोई रखती नहीं है I have faced a very early grief in my life that caused me the migraine, the acidity, even the rheumatide arthritis लेकिन याद रखेगा अगर मैं उन्ही पलों को देखता हूँ तो महीं से मुझे एक बहतर डिफरेंट या फिर एक नया जीवन लेने का मौका भी मुझे महीं से मिला है वो दूसरी बात रही है कि बहुत सारे रेफरेंसिस ऐसे भी आते रहते हैं आते रहे कि वो डिटूर होता चला गया यानि कि वो लंबा होता चला गया रास्ता लेकिन एक बात को याद रखेगा यू विल रीच वियर यू बिलॉंग टू आप वहां जरूर पहुंचेंगे जहां से आप बिलॉंग करते हैं रामदेव को देखिएगा स्वामी रामदेव को देखिएगा उनके पास नहीं बहुत बड़ी बैक्ग्राउंड थी नहीं उनके पास बहुत बड़ा धन्ता नहीं वह बहुत बड़े आई-एस ओफिसर के बेटे थे और नहीं वह आयम एम जाना तो चला गया, एक आदमी है, जिसका नाम विजय मलाया है, और वो भी जाना तो चला गया, याद रखेगा, you will reach where you belong to, आपको कोई नहीं रोक सकता, या तो आप हूचाई पर जाएंगे, या आप अपनी नीचाई पर, और यह सब डिपेंड करता है, कि आप अपने प्रेंटिंग, नियूरो प्लास्टिसिटी, हार्ट कंशिसनेस, फ्रेंटल लोग जैसी टेकनीक लगा कर आपको हेल्प कर सकते हैं, जो आपको एक खोब सुरत सा हिपनोसिस का सेशन दे कर आपके खोब सुरत, I mean, बिलीव को इंप्लांट कर सकते हैं अपने प्रजेंट के दे के लिए और अगर आपि यह लोग करना चाहते हैं, तो आपको अपने फिbas को देखना हो रहा है, फिचर के लिए आप किस तरह से बैटे हुए हैं, और किस तरह से आप सोचते हैं, जब हम future की बात करते हैं, फ्रेंट्स हम इसको बविश्य कहते हैं, और इसकी पूरी form मे भव इस्ट, भव इस्ट का मीनी यह है कि आप इस्ट मिन्स जो डिवाइन है, जो देवी है, जो पूजनी है, जो पॉजिटिव है, जो मन्चा है, और भव मिन्स घटित होना, जब जब आप अपने आने वाले समय में उन कीजों को घटित करना चाहते हैं, जो आप चाहते हैं positive हों याद रखेगा उसी को भविश्य कहा जाता है वरना वहाँ पर भी pain पड़ा है यही कारण है कि लोग अकसर अपने भविश्य में बहुत सारा दर्द देखते हैं वो इसलिए दर्द देखते हैं क्योंकि उन्होंने अभी तक उन जो इस्ट घटनाए हैं उनको भव यानिके उनको घटित करने के लिए प्लान नहीं किया इसके लिए जरूरी है कि आप अपने outcome के साथ जुड़ें अगर आप अपनी potential को लोग करना चाहते हैं तो आप अपने outcome के साथ जुड़ें outcome का मेनी यह है कि आज आप जिसी स्थिति में हैं यह आपकी प्रजेंट स्टेट है इसे आप कहां ले जाना चाहते हैं वह आपकी डिजार्ड स्टेट है याद रखेगा इन दोनों के बीश का गैप ही आपका दर्द है और यही आपका सबसे बड़ा excitement भी हो सकता है आप आज हो सकता है कि 98 kg के हो पर आप 67 kg के होना चाहते हो याद रखेगा आप नहीं है यही पेन है और आप हो सकते हैं यही एक excitement है यही आपकी सोच आपको याद रखेगा डिफरेंट बनाएगी हो सकता है कि आज आपके पास पैसे ना हूँ पर आप पती कैसे बनूं यही आपको दर्द भी दे सकता है और मैं जीरो पर हूँ और क्रोड़ रुपे कमाऊंगा यही आपके एकसाइटमेंट का भी एक बहुत बड़ा कारण बन सकता है याद रखेगा लेकिन इसको पूरा करने के लिए सब लोग आपको हाउ बताएंगे कि आपक वाई क्या है याद रखेगा जब आप अपनी इंटेंसिटी को बढ़ाना शुरू करते हैं किसी भी आउटकम के लिए तो आपके नियरोन आपको इम्मीडेटली रिजल्ट देना शुरू कर देते हैं मैं अक्सर एक एक एक्सपरिमेंट की बात करता हूँ जिसका नाम है ग अप्रिशेशन, ग्रेटिट्यूड, फॉर्गिवनेस इसको सोचें इसकी फिलिंग को क्रियेट करें और बताएं कि क्या हुआ तीन मिनट के बाद उनके डियरोन ने को चेक किया गया जो उनके इसाब हाथ में बीकर में रखा था वहाँ को फरक नहीं पड़ा लेकिन उनसे दूसरी बार कहा गया कि अब आप इनीव इमोशन को पैदा करें आप लव, एप्रिशेशन, ग्रेटिट्यूड, फॉर्गिवनेस, एंपावरमेंट इन सब को आप लें और एक आईडिया भी रखें कि आपका डियरोन ने गूमना चाहिए और पता है तीन मिनट के बाद उ भाए बड़ा स्ट्रोंग होना चाहिए अगर आप अपनी पोटेंशल को अनलोग करना चाहते हैं फ्रेंड्स याद रखेगा आपके पास पेन और प्लेजर का एक बहुत इंपोर्टेंट कॉम्बिनेशन बना हुआ है जब भी आप किसी चीज को पाना चाहते हैं उसे नही पाया तो कितना पेन होगा उस पेन की इंटेंसिटी बढ़ाईए और अगर आप मिल गया तो उसके प्लेजर्स की इंटेंसिटी बढ़ाईए तो आप इसका काम तो आप अपने अंदर के रुके हुए जो बिलीफ हैं जो इस टेक स्टेट में आपको ले जा रहे हैं जो इस बार आप गरीबी का बीमारी का पे ओफ लेते हैं इस वर्ड को समझ दीजेगा पे ओफ का मतलब होता है रिवार्स कहीं ऐसा ना हो कि आप इसलिए बीमार हैं कि आपको बीमारी के रिवार्ड मिल रहे हैं आप कितनी भी वीडियो सुन लीजेगा कि बीमारी को छोड़ आप छोड़ ही नहीं सकते क्योंकि आपके सबकुंशिस माइंड को आपके नियरोन्स को इस बीमारी से कोई न कोई रिवार्ड मिल रहा है तो याद रखेगा जीवन में अपने रिवार्ड के परती ओडिट करिएगा आप कहीं ऐसी जगे से रिवार्ड तो नहीं ले रहे हैं जो आपके लिए बहुती नुक्सान दायक है हो सकता है कि आपको गरीबी के रिवार्ड मिल रहे हो और गरीबी का रिवार्ड बहुत अच्छा मिलता है कही बार रिस्दार कहते हैं देखो बेचारा ये गरीब है इसको कुछ करना चाहिए लेकिन ये reward आपके लिए काम नहीं करेगा ये सिंपेथिक काम नहीं करेगी reward होता है आपके लिए हर एक चीज का आपके पास reward है अमीर बनने का भी और गरीब बनने का भी बस गलती यो कर रहे हैं हम कि इन rewards का ध्यान नहीं रखते हैं अगर आप अपने जीवन में बहुत सारी potential को unlock करना चाहते हैं तो इन rewards को भी देखना शुरू करें और एक बार आप अपने mind के अंदर जाकर बैठें कि आप क्या चाहते ह और जैसे ही आप पाते हैं कि वो excitement अब आपके पास है आप अपनी जर्मी को पोरा कर देते हैं आगे बढ़ने लगते हैं और आपके neurons एक बार फिर आपको आगे बढ़ते हुए देखते हुए internal world में एक dance करते हैं and you start becoming a unique person become a unique person नमश्कर